Hello everyone, welcome to new video. इस वीडियो में हम number of zero filled subarrays जो आज का डेली चैलेंज प्रॉब्लम है Leetcode का, उसका सोल्यूशन डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं थॉट प्रोसेस। सो जब भी आपने ऑलरेडी सब एरेज के प्रॉब्लम देखे ही होंगे, सो, हमेशा कभी पूछता है फाइंड सब एरेज जिसका सम के हो, या फाइंड नंबर ऑफ सब एरेज जिसका जॉर वैल्यू सपोज वाई हो। सो, इस टाइप के प्रॉब्लम्स रिपीट होते रहते हैं। सो, हमारा थॉट प्रोसेस क्या होना चाहिए जब भी इस टाइप के प्रॉब्लम्स आते हैं ना, सो, हमें फॉलोइंग ये जो फॉलोइंग केस कंसिडर करना है। सो, हमारा जो बिगर प्रॉब्लम है कि ज़ीरो इंडेक्स से लेके हमें एन माइनस वन इंडेक्स तक फाइंड करना होता है ना, एरे में इतने ही एलिमेंट्स होते हैं, हमें उनके लिए फाइंड करना पड़ता है जो भी गिवन कंडीशन है। जैसे इस वाले केस में क्या कंडीशन थी, इस वाले केस में हमें सब एरेज फाइंड करना था, काउंट ऑफ सब एरेज जिनमें ज़ीरोस हो, ठीक है। सो, इस प्रॉब्लम को हम कैसे ब्रेक डाउन करते हैं, इसको ब्रेक डाउन करते हैं। ये जो बिगर प्रॉब्लम है ज़ीरो से N minus one full array array का हमें फाइंड करना है। सो, हम पहले बोलते हैं नहीं, पहले हम क्या हम ज़ीरो से आई इंडेक्स तक फाइंड कर सकते हैं। सो, पहले हम कंसिडर करते हैं एक स्मॉल पार्ट को, ज़ीरो से आई तक के पार्ट को। सो, अगर हम ज़ीरो से आई तक के पार्ट को कंसिडर मतलब निकाल सकते हैं तो हम उसकी मदद से फुल एरे का भी सोल्यूशन फाइंड कर लेंगे। सो, इसमें क्या होता है, आईथ इंडेक्स है, सपोज़ ये हमारा एरे है, ये हमारा आईथ इंडेक्स है। सो, इस टाइप के प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करना है, इसमें हमें फाइंड करना होता है कितने सब एरेज जो जो कंडीशन हमें गिवन है। जैसे इस वाले में था सब एरेज जिसमें ज़ीरो, सो इस केस में अगर हम आईथ इंडेक्स पे हैं तो हम ये फाइंड करना चाहते हैं कितने सब एरेज जो आईथ इंडेक्स पे एंड हो रहे हैं। क्यों एंड ही आप क्यों बोल रहे हो, क्योंकि हम कंसिडर कर रहे हैं ज़ीरो से आई का, हमारा इतना ही बड़ा एरे है, हम यही हम पहले छोटे वाले पार्ट के लिए फाइंड करना चाहते हैं, फिर उसकी मदद से हम पूरे एरे का फाइंड कर देंगे। ये हमारा थॉट प्रोसेस है। सो, कितने सब एरेज जो आईथ इंडेक्स पे एंड हो रहे हैं एंड जो ये कंडीशन जो हमें क्वेश्चन में गिवन है वो सेटिस्फाई कर रहे हैं, क्या हम ये निकाल सकते हैं? सो, ये हमें खुद से क्वेश्चन करना है। फिर हमारा मेन मोटिव जो होगा ना, ये फाइंड करना कितने सब एरेज जो आईथ इंडेक्स पे एंड हो रहे हैं जिनका सब एरे ज़ीरो, इस वाले केस में तो ये फाइंड करना है। सपोज़ कई बार जॉर वो सब एरे फाइंड करने होते हैं जिनका जॉर के होता है। सो उस केस में हमें फाइंड करना होगा कितने सब एरेज जो आईथ इंडेक्स पे एंड हो रहे हैं जिनका जॉर वैल्यू जो भी गिवन है, जॉर वैल्यू के है, या सम एक्स है, इस टाइप के प्रॉब्लम्स आपने देखे होंगे, नहीं देखे हैं तो इस टाइप के प्रॉब्लम्स और हैं जो सबेरे जिसमें पर्टिकुलर टाइप के सबेरे हमें फाइंड करने पड़ते हैं, काउंट उनका। सो, अब हमारा क्वेश्चन जो हो गया ना वो पूरा ये हो गया, कैसे हम ये फाइंड करें नंबर ऑफ सबेरेस जिनमें ज़ीरोस हो और जो आईथ इंडेक्स पे एंड हो रहे हैं, ठीक है। सो, अब ये हेल्प कैसे करेगा कि आप बोल रहे हो कि हम फाइंड करें कि कितने सबेरेस जो आईथ इंडेक्स पे एंड हो रहे हैं, ये हमें कैसे हेल्प करेगा, हमारे आंसर कैसे निकालेगा, आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा। सो, हम एज्यूम करते हैं, इसमें एजम्पशन का बहुत बड़ा रोल है। हम क्या एज्यूम करते हैं कि ज़ीरो से आई तक का हमें निकालना है। हमने अपने पहले एरे को छोटा कर लिया है, मतलब ज़ीरो से एन माइनस वन तक का तो हमें फाइनल निकालना ही है, लेकिन हम चाहते हैं क्या हम ज़ीरो से आई तक का निकाल सकते हैं। सो ज़ीरो का आई तक का कैसे निकालेंगे, उसको निकालने के लिए हमने बोला कि पहले ये पता लगाओ कितने सबेरेस हैं जो आई इंडेक्स पे एंड हो रहे हैं और जिनका जिनमें सिर्फ ज़ीरो वैल्यूज़ हैं। सो वहाँ से सपोज़ वो वैल्यू वाई आती है। अब ये वाई हमें हेल्प कैसे करेगा, अगर हम आईथ इंडेक्स पे हैं, यहाँ पे यही एजम्पशन है, अगर हम आईथ इंडेक्स पे हैं, अगर हम आईथ इंडेक्स पे हैं, इसका ये मतलब है ना हमने ज़ीरो से आई माइनस वन तक का निकाल लिया है ऑलरेडी। ज़ीरो से आई माइनस वन तक कितने सबेरेस टोटल काउंट जो होगा वो पर्टिकुलर कंडीशन वाले सबेरेस का, वो हमने ज़ीरो से आई तक का हमने निकाल लिया है, ज़ीरो से आई माइनस वन तक का। अब अभी हम आईथ इंडेक्स पे पहुँचे हैं। सो अगर हमें y पता है, यहाँ से y मिल गया, y हमने निकाल लिया, और ज़ीरो से आई माइनस वन तक का भी हमें पता है, सो क्या हम इन दोनों की मदद से फाइंड नहीं कर सकते ज़ीरो से आई तक कितने सबेरे होंगे जिनकी वैल्यू, जिनमें सिर्फ ज़ीरो से हैं। सो दो चीज़ हमने की, हमने तीन चीज़। पहली चीज़ क्या, हमें ज़ीरो से एन माइनस वन तक पूरे एरे का निकालना है, ठीक है, हम निकालना चाहते हैं, वो हमारा फाइनल गोल है। लेकिन हम पहले क्या करेंगे, हम उसको छोटा कर देंगे, पूरे एरे का ना फाइंड करके क्या हम ज़ीरो से आई तक, आई कोई रैंडम वैल्यू है, छोटी वैल्यू भी बड़ी वैल्यू भी, पहले हम चाहते हैं उस एरे का कोई एक पार्ट ले लें, ज़ीरो से लेके उस पार्ट तक, आई इंडेक्स तक, हम उसका वैल्यू फाइंड करना चाहते हैं।
सेकेंड चीज़ हमने क्या की, वो वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, ये टिप है, ट्रिक भी है। क्या ट्रिक है कि हम ये फाइंड करेंगे कितने सब एरेज उस आईथ इंडेक्स पे एंड हो रहे हो, जो भी कंडीशन सेटिस्फाई कर रहे हो, क्वेश्चन में जो कंडीशन गिवन है वो सेटिस्फाई कर रहे हो। जैसे इस वाले केस में क्या कंडीशन गिवन था, कितने सब एरेज जिनमें सिर्फ जीरोस हो। सो आईथ इंडेक्स पे जो सब एरेज एंड हो रहे हो एंड उनमें सभी जीरोस हो, ये हमें फाइंड करना था। तो सपोज़ ये वाई आया, मतलब वाई नंबर ऑफ जीरोस हैं जो आईथ इंडेक्स पे एंड हो रहे हैं एंड जिनमें सिर्फ ज़ीरोस हैं, ठीक है, वाई आ गया। थर्ड क्या था, थर्ड हमने एज्यूम किया अगर हम आईथ इंडेक्स पे हैं तो हम लेफ्ट से राइट जा रहे हैं ना ट्रैवर्स करके, पहले हम ज़ीरो पे थे, फिर वन पे थे एंड सो ऑन, फिर आई माइनस वन पे आए, फिर आई पे आए। तो इसका ये मतलब है हमने ज़ीरो से आई माइनस वन तक का सोल्यूशन ऑलरेडी फाइंड कर लिया है। सोल्यूशन क्या है, काउंट हमने फाइंड कर लिया है उन सब एरेज का जिसमें सिर्फ ज़ीरोस हो। जो भी कंडीशन हमारे क्वेश्चन में गिवन थी वो पर्टिकुलर कंडीशन वाले सब एरेज हमने ऑलरेडी फाइंड कर लिए हैं ज़ीरो से आई माइनस वन तक के सब एरेज का। सो, उस वैल्यू को एक्स मान लेते हैं अभी के लिए। सो, हमें एक्स पता चल गया, एक्स है हमारे पास एंड हमने वाई फाइंड कर लिया। सो एक्स प्लस वाई जब आप करोगे ना तो ये आपको सोल्यूशन दे देगा, काउंट दे देगा। किस चीज़ का count, number of subarrays zero से आई तक जिनमें सिर्फ ज़ीरोस हैं, ठीक है। सो ये हमें सोल्यूशन दे देगा ज़ीरो से आई तक कितने सब एरेज है जो हमारा कंडीशन सेटिस्फाई कर रहे हैं, ठीक है। यही इस टाइप के प्रॉब्लम को सॉल्व करने का यही एक बहुत ही प्यारा सा ट्रिक है। इसको आप किसी भी टाइप के सवेरे प्रॉब्लम में अप्लाई कर सकते हो। सो, जैसे मैंने बोला ज़ॉर का हमें कई बार होता है कि हमें ऐसे सब एरेज फाइंड करना है जिसमें ज़ॉर के होना चाहिए या सम वाई होना चाहिए। सो, इस टाइप के कंडीशन वाले जितने भी सब एरे वाले प्रॉब्लम्स हैं ना, उनको आप इसी तरह से ब्रेक डाउन करके प्रॉब्लम को अनसॉल्व कर सकते हो। सो, अब हमारा मेन मोटिव क्या हो गया, मेन मोटिव हो गया कि कैसे इसको फाइंड करें। आईथ इंडेक्स पे हैं हम, सो, कैसे फाइंड करें कितने subarrays, number of subarrays जो इस आई इंडेक्स पे एंड हो रहे हों एंड उनमें सिर्फ ज़ीरोस हों इस वाले कंडीशन में। सो, एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे ज़ीरो सेवन माइनस सेवन, ये हमारे पास एरे गिवन है एंड सपोज ये हमारा इंडेक्स आई है, ठीक है। अब आप देखोगे इस इंडेक्स आई के लिए तीन ही पॉसिबिलिटी है, तीन ही सब एरे है ना जो इस इंडेक्स पे एंड हो रहे हो। एक तो ये ज़ीरो, एक ये सब एरे, एक आप इन दो एलिमेंट्स को ले लो तो एक सब एरे फॉर्म हो जाएगा।
और एक आप इन तीन एलिमेंट्स को कंसिडर करोगे तो एक और सबएरे। सो इस इंडेक्स के लिए तीन सबएरे फॉर्म होंगे, है ना। इस वाले इंडेक्स के लिए सिमिलरली दो इंडेक्स फॉर्म होंगे, एक तो उसी इंडेक्स के लिए एंड सेकेंड होगा इन दोनों को आप लेके बना सकते हो। सो, यहाँ पे आप क्या चीज़ नोटिस कर रहे हो? सो आईथ इंडेक्स पे हैं हम। सो, अगर आप देखोगे कंसिक्यूटिव ज़ीरोस कितने हैं आईथ इंडेक्स तक? थ्री है ना। एंड यहाँ पे हमें आंसर भी थ्री मिला है, तीन ही सबएरे फॉर्म हो पाए। यहाँ पे number of consecutive zeros I minus one इस इंडेक्स तक टू थे, तो आई माइनस वन पे हम दो ही ज़ीरोस फॉर्म कर पाए। सो, इस वाले केस में जितने कॉन्सिक्यूटिव ज़ीरो होंगे आईथ इंडेक्स तक, इंक्लूडिंग आईथ इंडेक्स, ठीक है, आईथ इंडेक्स को हम उसमें इंक्लूड करेंगे, उतना हमारा वाई वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पे वाई वैल्यू क्या थी? वाई वैल्यू थी number of subarrays with all zeros ending at index I, ठीक है। सो ये हम फाइंड कर सकते हैं। अब अब इससे हमें सोल्यूशन कैसे मिलेगा? आई माइनस वन। अब हम स्टार्ट करेंगे ना ज़ीरोथ इंडेक्स पे, उस टाइम पे उससे पहले तो कोई इंडेक्स है नहीं, सो इनिशियल वैल्यू ज़ीरो होगी हमारी, एंड ज़ीरो इंडेक्स के लिए हम अपना वाई फाइंड कर सकते हैं। सो इनिशियली हमारा एक्स तो ज़ीरो होगा ना, सो यहाँ से हमारा जो स्कोर आ जाएगा वो एक्स प्लस वाई हो जाएगा, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। अब यही आंसर हमारे फर्स्ट इंडेक्स के लिए क्या हो जाएगा? फर्स्ट इंडेक्स के लिए जो हमारा x होगा, x बेसिकली क्या, ज़ीरो से आई माइनस वन तक का टोटल काउंट, ठीक है। सो ऐसे ही हम फर्स्ट इंडेक्स का फाइंड कर लेंगे। फर्स्ट इंडेक्स का y हमें मिल जाएगा, x हमने कैलकुलेट ऑलरेडी कर लिया है, x प्लस वाई करेंगे तो ज़ीरो से वन इंडेक्स तक का आ गया हमारे पास काउंट। सिमिलरली अब टू इंडेक्स पे जाएंगे, सो टू इंडेक्स पे y फाइंड कर लेंगे, x हमने ऑलरेडी फाइंड कर लिया है ज़ीरो से वन तक का, so x plus y and so on करते करते हम ज़ीरो से एन माइनस वन तक का सोल्यूशन फाइंड कर लेंगे। तो इस वाले केस में क्या था, इस वाले केस में आईथ इंडेक्स पे कितने सबएरे एंड हो रहे हैं जिनका, जिनमें सिर्फ ज़ीरोस हैं, वो बेसिकली था नंबर ऑफ कंसिक्यूटिव ज़ीरोस उस इंडेक्स तक, ठीक है। सो यहाँ पे क्या एक सिंपल सा यही कोड लगेगा, बस इतना सा ही कोड है। अगर हमारी करंट वैल्यू ज़ीरो है तो number of zeros consecutive zeros का काउंट इंक्रीमेंट कर दो, इस वाले केस में जो ये था, ये अरे इसको ही वापस लेते हैं। सो, या दूसरा कुछ ले लेते हैं zero seven seven minus seven minus seven zero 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 one two three ऐसा कुछ एरे हमारे पास गिवन है। सो, हम लेफ़्ट टू राइट ट्रैवर्स कर रहे हैं। यहाँ पे आए ठीक है? यहाँ पे काउंट हमारा वन हो गया। ठीक है काउंट वन है। आंसर आंसर हमारा क्या हो जाएगा? आंसर में हम इस काउंट को ऐड कर देंगे। आंसर ये अभी आंसर तो है क्या? आंसर ये हमारा एक्स है। एक्स एक्स जो क्या था? ज़ीरो से आई माइनस वन तक का स्कोर या काउंट। एंड सी क्या है? सी है नंबर ऑफ़ सब एरेज जो आईथ इंडेक्स पे एंड हो रहे हो एंड उनमें सिर्फ़ ज़ीरोस हो। ठीक है? यहाँ से आंसर हमारा वन आ गया, क्योंकि ये काउंट वन हो गया है। आंसर इनिशियली ज़ीरो था तो ज़ीरो प्लस वन आप करोगे तो वन आ गया। सिमिलरली अब हम नेक्स्ट इंडेक्स पे मूव करेंगे सेवन। सेवन हमने चेक किया, सेवन इस वाले, ये वाला कोड आप देखो, सेवन तो ज़ीरो नहीं है तो हमारा काउंट ज़ीरो हो गया। आंसर वन था, ठीक है, तो answer one plus zero one ही रहेगा। सिमिलरली इस केस में भी answer one plus zero one ही रहेगा। काउंट हमारे ज़ीरो ही है क्योंकि हमें अभी तक कोई ज़ीरो नहीं मिला। यहाँ पे आए तो एक ज़ीरो मिल गया, अब हमारा काउंट वन हो गया है। आंसर वन था तो आंसर में काउंट को ऐड करना पड़ेगा ना, तो आंसर हो जाएगा वन प्लस वन टू हो जाएगा। मतलब इतने इंडेक्स तक दो ही सब एरे हैं आपके पास जिनमें सिर्फ ज़ीरोस हो। इस वाले इंडेक्स पे आए, काउंट अपडेट होके टू हो गया क्योंकि ये वैल्यू ज़ीरो है। आंसर में हम क्या करेंगे, वन प्लस टू। वन क्या है, ज़ीरो से आई माइनस वन तक का स्कोर, टू क्या है, आईथ इंडेक्स का काउंट उन सब एरेस का जो इस इंडेक्स पे एंड हो रहे हैं एंड जिनमें सिर्फ ज़ीरोस हैं। सिमिलरली यहाँ पे जाएंगे, सी थ्री हो जाएगा, आंसर यहाँ से थ्री आया था, so three plus three six हो जाएगा आंसर इस वाले इंडेक्स के लिए। सो आगे कोई वैल्यूज है नहीं, ज़ीरो तो अपडेट नहीं होगा। सो इस पूरे एरे का जो हमारा फाइनल आंसर होगा वो सिक्स होगा। सो दैट्स इट. सो इसमें मोटिव क्या था, जो भी इस टाइप के प्रॉब्लम होंगे उनको कैसे ब्रेक डाउन करना है। सो ज़ीरो से एन माइनस वन तक का हमें सोल्यूशन फाइंड करना होता है ना। सो हम बोलेंगे ठीक है, हम ये ये हमारा फाइनल मोटिव है, हम इसको निकालेंगे, लेकिन पहले हम चाहते हैं ज़ीरो से आई इंडेक्स तक का फाइंड करना।
सो ये हम कैसे करेंगे, इसको दो पार्ट में बांट देंगे। अगर हम आईथ इंडेक्स तक आ, पे पहुंच गए हैं तो ऑब्वियसली हमने ज़ीरो से आई माइनस वन तक का जो भी स्कोर होगा, फाइनल आंसर होगा, वो हमने निकाला होगा। अब हमें बस क्या निकालना है, हमें वो वो सब एरेस निकालने हैं जो आईथ इंडेक्स पे एंड हो रहे हों एंड जो भी गिवन कंडीशन है हमारे प्रॉब्लम में वो सेटिस्फाई कर रहे हो। सपोज वैसे सब एरेस वाई है, सो अगर मैं स्कोर प्लस वाई करूँगा सो मुझे नंबर ऑफ सब एरेस जो गिवन कंडीशन है प्रॉब्लम में वो सेटिस्फाई करने वाले मिल जाएंगे। कहाँ तक के लिए, ज़ीरो से आई तक के लिए। यही अप्रोच है, यही इसी से आप जितने भी ये सबेरे वाले प्रॉब्लम होते हैं, ज़ोर फाइंड करो जो सबेरे में नंबर ऑफ सबेरेज जिनका ज़ोर वाई हो या एक्स हो, या नंबर ऑफ सबेरेज जिसमें सम कुछ पर्टिकुलर सम होना चाहिए उन सबेरे का, या कई बार काउंट वाले भी आ जाते हैं। सो, इस टाइप के प्रॉब्लम्स को आप ऐसे टैकल कर सकते हो। If you found this video useful, do share with your friends. Thank you, bye.